Hello dosto, welcome to horror vibes. आज मैं आपको skinwalkers को देखे जाने की कुछ अजीब घटनाएं बताने वाला हूँ। ये घटनाएं सुनने में बहुत ही ज़्यादा मिस्टीरियस और अजीब हैं, तो आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। साथ ही वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। मुझे कमेंट करके ये भी बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी और मैं अगली वीडियो किस टॉपिक पर बनाऊँ। अगर आपके साथ कोई अजीब सी घटना घटी है तो वो सारी घटनाएं आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर भेज सकते हैं। मैं अपने इंस्टाग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो ज़्यादा टाइम ना लेते हुए वीडियो करते हैं शुरू और खो जाते हैं अंधेरों में, अंधेरों में, अंधेरों में। ये पहली घटना लांजो नाम के एक कैंपर के साथ घटी थी, जो कि अपनी वाइफ के साथ कैंपिंग करने गए थे। उनकी वाइफ का नाम बेटर था। और अब आगे की घटना मैं आपको लैंजो के पॉइंट ऑफ व्यू से बताऊंगा। मेरा नाम लैंजो है। स्किनवॉकर रैंच के बारे में मैंने बहुत सुना है। वहाँ पर घटी घटनाओं के बारे में भी मैं अक्सर सुनता आ रहा हूँ। लेकिन मैं अपनी वाइफ के साथ जहाँ पर कैंपिंग करने गया था वो जगह रिस्ट्रिक्टेड नहीं थी, काफ़ी सेफ थी। बहुत लोग वहाँ पर कैंपिंग करने जाया करते थे। स्किनवॉकर रैंच से काफ़ी दूर थी वो जगह, जो कि एक फॉरेस्ट के पास थी। वहाँ पर अच्छी सी झील भी थी जो कि बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी। मैं और मेरी वाइफ कई बार उस जगह पर कैंपिंग के लिए गए थे। हालांकि हम बहुत डरते भी थे क्योंकि skinwalkers का खतरा बहुत ही ज़्यादा था। ये घटना 1980 की है। मैं अपने वाइफ के साथ उसी कैंपिंग एरिया में बैठा रहता था। हमारे पास सेफ्टी के लिए एक रिवॉल्वर भी थी जो अक्सर हम कैंपिंग में अपने साथ ले जाया करते थे। हालांकि उस रिवॉल्वर को हम हमेशा अपनी सेफ्टी के लिए रखते थे। आज तक कभी भी उसे चलाने की ज़रूरत नहीं पड़ी, लेकिन इस बार मुझे उसे इस्तेमाल करना पड़ा। मैं अपने वाइफ के साथ ही कैंप में बैठा हुआ था। हम दोनों लोग बात कर रहे थे। हमारी शादी को करीबन एक साल ही हुआ था। हम लोग आगे की प्लानिंग की बात कर रहे थे। तभी हमें ऐसा महसूस हुआ कि हमारे कैंप के बाहर से कोई भागते हुए गया है। बहुत ही अजीब सा सिनेरियो था ये। साफ-साफ महसूस हुआ। वो भागने की आवाज़ इतनी तेज़ थी कि मेरी वाइफ चौंक गई और मैं भी सतर्क हो गया। मैंने तुरंत अपने बैग से रिवॉल्वर को बाहर निकाल लिया और एकदम कैंप के अंदर शांति से चुपचाप बैठा रहा। कैंप फायर बाहर जल रही थी, उसकी रोशनी हमें साफ-साफ टेंट के अंदर आ रही थी। अंधेरा बहुत ज़्यादा था। हमें साफ-साफ महसूस हो रहा था कि बाहर कोई ना कोई तो ज़रूर है जो कि पेड़ के पीछे छुपा हुआ हमें देख रहा है। हम टेंट के अंदर से बाहर जलती हुई आग को देख रहे थे।
और वो चीज़ आग के ही जस्ट सामने एक बड़े से पेड़ के पीछे थी। उसकी चमकती हुई आँखें हमें साफ साफ नज़र आ रही थी। वो हमें वहीं से खड़ा होकर घूर के देख रहा था। पहले वो आँखें पेड़ की एकदम जड़ों के पास थी, जिससे हमें ये लग रहा था कि शायद वो कोई बिल्ली है। लेकिन धीरे धीरे वो आँखें पेड़ की जड़ों से होते हुए ऊपर की तरफ जाने लगी और धीरे धीरे एक काली परछाई दिखने लगी, जो कि किसी जानवर की परछाई थी। शायद वो कोई भालू था या कोई शेर, वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा था। शुरुआत में जब मैंने उन चमकती हुई आँखों को देखा था तो वो काफ़ी ज़्यादा छोटी थी, लेकिन धीरे धीरे वो बड़ी होती गई। उसकी हाइट करीबन छः से सात फीट की थी। वो परछाई मैं और मेरी वाइफ अभी तक नहीं भूले हैं। एकदम काली परछाई जिसमें से दो लाल चमकती हुई आँखें हम दोनों को साफ साफ दिखाई दे रही हैं। वो पेड़ के बाहर आ गया था और हमारे सामने ही खड़ा था। हम अभी भी पहचान नहीं पाए थे कि आखिर वो था कौन। आग की जलती हुई रोशनी हल्की फुल्की उसके ऊपर पड़ रही थी और हमें सिर्फ उसके पैर दिखाई दिए थे। उसके पैर किसी जानवर के पैर थे, उसमें से नुकीले नाखून भी निकले हुए थे और वो साँसें ले रहा था। उसकी तेज लेती हुई सांसों की आवाज़ हम दोनों को साफ साफ सुनाई दे रही थी। हम दोनों को देख के वो काफ़ी ज़्यादा गुस्से में था। हम दोनों लोग ये समझ गए थे कि वो कोई और नहीं, एक स्किनवॉकर ही है जो अब शायद हमें मार डालेगा। मेरे हाथों में पसीना आ गया था और मैंने अपने हाथों में पकड़ी हुई रिवॉल्वर को और भी ज़्यादा मजबूती से पकड़ लिया और दूसरे हाथ से अपनी वाइफ को पकड़ के उसको अपने पीछे किया और चुपचाप बस वहीं पर शांति से बैठा हुआ था। वो एक एक कदम हमारी तरफ बढ़ा रहा था और जब वो हल्का फुल्का आग के सामने आया तब मैंने सबसे पहले उसका पूरा चेहरा देखा। वो एक भालू था, लेकिन अपने दोनों पैरों पर खड़ा हुआ था। काफ़ी ज़्यादा ज़ोर से सांस ले रहा था और उसकी आँखें लाल रंग की चमक रही थी, जैसे कि कोई लाल रंग का बल्ब हो। बहुत ही ज़्यादा तेज़। उसके दोनों पंजों में नुकीले नाखून और पैर आम भालुओं से ज़्यादा बड़े थे। जब वो पूरी तरह से हमारे सामने आ गया तब मैंने उसे देखा। उसकी दांत बहुत ज़्यादा बड़े थे, मुंह से खून टपक रहा था। ऐसा लग रहा था कि वो किसी मांस को खा के आ रहा हो। बहुत ही अजीब सी बदबू भी आ रही थी। मैंने अपनी वाइफ को अपने पीछे ही रखा हुआ था। अगर वो उसे देख लेती तो शायद चिल्लाने लगती। वो हमारे सामने ही खड़ा था। मेरी और उसकी दूरी करीबन चार से पाँच मीटर की ही थी। हम अपनी जगह से बिल्कुल भी नहीं हिले। कैंप के अंदर चुपचाप बैठे हुए थे। वो हमें देख रहा था। उस वक्त जंगल में एकदम शांति थी, एक ऐसी शांति जिसमें मुझे मेरी और मेरी वाइफ की मौत साफ साफ नज़र आ रही थी। मैंने बेटर से बोला कि वो टेंट के पीछे का हिस्सा खोले और बाहर हाईवे की तरफ भागने की कोशिश करे, जहाँ पर हमारी कार खड़ी हुई थी।
उसने भी वैसा ही किया। उसने बिना पीछे पलटे टेंट के पीछे का हिस्सा खोला और धीरे धीरे कार की तरफ जाने लगी। वो क्रीचर अभी भी वहीं पर ही खड़ा था। मेरी वाइफ थोड़ा डर गई थी, इसलिए उसने तेज़ी से भागने की सोची। जब वो तेज़ी से भाग रही थी तो उसके भागने की आवाज़ शायद उस क्रीचर ने सुन ली और वो ज़ोर से चिल्लाने लगा। वो इतनी ज़ोर से चिल्लाया कि उसकी चिल्लाने की आवाज़ पूरे जंगल में गूंजी और फिर वो टेंट के पीछे मेरी वाइफ की तरफ भागने लगा। वो काफ़ी तेज़ी से भाग रहा था। उसके वज़न के हिसाब से उसकी स्पीड बहुत ही ज़्यादा थी। मेरी वाइफ जब कार की तरफ भागी और वो क्रीचर उसके पीछे भागा तो मैं भी उन दोनों के पीछे भागा ताकि मैं अपनी वाइफ को बचा सकूँ। मुझे वो क्रीचर अंधेरे में दिखाई नहीं दे रहा था। मुझे सिर्फ मेरी वाइफ की चिल्लाने की आवाज़ आ रही थी और उस क्रीचर की भी चिल्लाने की आवाज़ आ रही थी। मैं भी किसी तरह अपनी कार की तरफ ही भाग रहा था, पर वो दोनों इतनी जल्दी कहाँ गायब हो गए मुझे कुछ भी समझ में नहीं आया। मुझे करीबन दस सेकेंड ही हुए थे वहाँ से पलटे और अपनी वाइफ के पीछे भागते हुए। इतनी जल्दी वो लोग कहाँ गायब हो गए मुझे कुछ भी समझ में नहीं आया। मैं काफ़ी ज़्यादा डरा हुआ था। पूरे जंगल में मैं चिल्ला के अपनी वाइफ को आवाज़ दे रहा था ताकि वो जहाँ कहीं भी हो मैं उसे बचा लूँ, और आवाज़ देते हुए भी मैं अपनी कार की तरफ भागता हुआ जा रहा था। जैसे तैसे मैं रोड के पास पहुँच गया। वहाँ पर मेरी कार भी खड़ी थी, लेकिन वो क्रीचर और मेरी वाइफ मुझे दोनों लोग नज़र नहीं आ रहे थे। मैंने ये मान लिया था कि वो क्रीचर मेरी वाइफ को लेके कहीं चला गया है और मैं वहीं जंगल में ही रोने लगा। मैंने उसे ढूँढने की बहुत कोशिश की लेकिन वो नहीं मिली। लेकिन तभी मुझे दोबारा मेरी वाइफ के चिल्लाने की आवाज़ आई। वो दूसरी साइड ही थी जहाँ पर मैं खड़ा था, मुझसे करीबन पंद्रह से सोलह मीटर दूर। वो वहीं पेड़ के पीछे ही छुपी हुई थी और वो क्रीचर उस पर हमला करने जा रहा था। उसकी आवाज़ को सुनते हुए मैं तुरंत उसकी तरफ भागते हुए गया और मैंने देखा कि वो क्रीचर एक पेड़ के पीछे चुपचाप खड़ा होकर मेरी वाइफ को देख रहा है और शायद वो उस पर हमला ही करने वाला था। बेटर के पैर से खून निकल रहा था, शायद उसके पैर में चोट लग गई थी। अंधेरे में मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा था, लेकिन मुझे साफ साफ पता चल रहा था कि वो घायल हो चुकी है। वो क्रीचर उसके ऊपर बढ़ने ही वाला था, तभी मैंने उस क्रीचर के ऊपर गोली चला दी। मैंने उसके ऊपर करीबन दो गोली चलाई थी। एक गोली तो उसको नहीं लगी क्योंकि मेरे हाथ बहुत बुरी तरीके से कांप रहे थे, लेकिन दूसरी गोली उस क्रीचर के कंधे पर लगी, जिससे वो कुछ देर के लिए पीछे हट गया। मैं उस क्रीचर की तरफ बंदूक तानते हुए अपनी वाइफ की तरफ बढ़ा। उसके पैर से काफ़ी बुरी तरीके से खून निकल रहा था क्योंकि पेड़ की लकड़ी का एक टुकड़ा उसके पैर के अंदर घुस गया था। उसको हॉस्पिटल ले जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया था। मैंने किसी तरह अपनी वाइफ को संभाला और उसको कार की तरफ धीरे धीरे ले जा रहा था। उस क्रीचर को गोली लगने के बाद वो कुछ देर तक वहीं पर ही बैठा हुआ था। वो बहुत ज़्यादा गुस्से में था और दर्द में या फिर गुस्से में बहुत ही ज़्यादा ज़ोर से चिल्ला रहा था। उसकी चिल्लाने की आवाज़ पूरे जंगल में गूंज रही थी। उस वक्त हमारे अलावा वहाँ पर कोई भी नहीं था और ये बहुत ताजुब की बात थी।
ऐसे किसी क्रीचर को हमने वहाँ पर पहले नहीं देखा था। मैं किसी तरह अपनी वाइफ को कार के पास लेकर गया। उसके पैर से लगातार खून बहता जा रहा था। मैंने उसको गाड़ी की पिछली सीट पर बैठाया और उस क्रीचर की तरफ बंदूक तानते हुए भी आके गाड़ी पर बैठ गया। वो हमारी तरफ भागते हुए आ रहा था। गाड़ी में बैठने से पहले मैंने उसके ऊपर दो गोलियां और चलाई, जो कि साफ साफ उसके लगी और गोली लगने की वजह से वो काफ़ी पीछे हट गया। शायद उसे बहुत बुरी तरीके से ज़ख्म हुआ होगा। मुझे नहीं पता कि मेरी गोली ने उसे मारा या नहीं, पर मेरे गोली मारने की वजह से वो काफ़ी दूर भाग गया था, हमसे तो बहुत ही ज़्यादा दूर। मैं सही टाइम पे अगर वहाँ पर नहीं पहुँचता तो शायद बेटर आज ज़िंदा नहीं होती। गोली चलाने के बाद वो क्रीचर कहाँ गायब हो गया, मुझे कुछ भी समझ में नहीं आया। हम अपना पूरा कैंप का सामान वहीं पर छोड़ के हॉस्पिटल की तरफ भागने लगे। बेटर के पैरों से काफ़ी ज़्यादा खून बह चुका था। मैं जितनी जल्दी हो सके नियरेस्ट हॉस्पिटल पे पहुंचने की कोशिश कर रहा था। जब मैं हॉस्पिटल पे पहुंचा तो उसका खून ज़्यादा बहने की वजह से वो बेहोश हो गई थी। हॉस्पिटल वाले उसे अंदर ट्रीटमेंट के लिए ले गए। मेरे भी हाथ पैरों में बुरी तरीके से चोट लगी थी और मेरी रिवॉल्वर आधी खाली हो चुकी थी। उसमें सिर्फ एक गोली बची थी। हॉस्पिटल की अथॉरिटी ने मुझसे सारी डिटेल्स पूछी और मैंने उन्हें सब कुछ बताया। उन्होंने इसके बारे में पुलिस वालों को भी इन्फॉर्म कर दिया। करीबन आधे घंटे में पुलिस वाले भी हॉस्पिटल पर पहुंच गए और उन्होंने मेरे हाथ में रिवॉल्वर देखी। उन्होंने मुझसे उसका लाइसेंस मांगा तो मैंने उन्हें बताया कि वो लाइसेंस कैंपिंग एरिया पे ही छूट गया है और मैंने उन्हें सारी बात बताई। जब मैं उन्हें ये बात बता रहा था उस वक्त उन्होंने मेरी रिवॉल्वर को जब्त कर लिया और मुझसे सारी डिटेल पूछी और मैंने उन्हें एक एक चीज़ बताई। मेरी गवाह पर वो लोग विश्वास नहीं कर सकते थे। वाइफ बेहोश थी, इसलिए वो लोग बेटर के होश में आने का इंतज़ार कर रहे थे। मैंने उनसे रिक्वेस्ट की कि वो मुझे अपने साथ ना ले जाए। मेरी रिक्वेस्ट मान के उन्होंने मुझे हॉस्पिटल में ही छोड़ दिया, लेकिन मेरे साथ एक पुलिस वाला कंटिन्यू बैठा हुआ था जब तक मेरी वाइफ होश में नहीं आ गई। वहाँ के फॉरेस्ट ऑफिसर से भी उन लोगों ने कनेक्ट किया और उसके बाद उस एरिया के फॉरेस्ट ऑफिसर भी वहाँ पर गए। चार पांच लोग वहाँ पर गए थे। उन्होंने सारे सामान को देखा जो कि पूरी तरीके से बिखरा पड़ा था। मेरी बताई गई एक एक डिटेल्स उनको एकदम सही लगी और उन्होंने वेरीफाई भी की। वहाँ पर जब उन्होंने फुटप्रिंट्स देखे तो मेरी और मेरी वाइफ के फुटप्रिंट्स के साथ उन्हें एक अजीब से भालू के भी फुटप्रिंट्स मिले, जो कि आमतौर पर काफ़ी ज़्यादा बड़े थे। वो लोग दोबारा सारे रिसर्च करके वापस आए और उन्होंने वापस आके मुझसे दोबारा पूरे स्टेटमेंट पे साइन लिया। तब तक मेरी वाइफ को भी होश आ गया था। उन्होंने बेटर का भी पूरा स्टेटमेंट रिकॉर्ड किया और सारी बातें बताई। वहाँ पर उन लोगों को मेरी आईडी और मेरे गन का लाइसेंस भी मिला, जो कि उन्होंने मुझे लौटा दिया। और उसके बाद मेरा सारा सामान उन्होंने मुझे किसी तरह पैक करके वापस दे दिया और साथ ही मेरे रिवॉल्वर भी। बेटर करीबन एक हफ्ते बाद डिस्चार्ज हो गई थी और मैं उसको लेके घर चला गया था।
हम दोनों काफ़ी ज़्यादा परेशान थे। उसके पैरों में काफ़ी ज़्यादा दर्द हो रहा था। मैंने उससे बोला कि तुम इस चीज़ के बारे में मत सोचो। उस क्रीचर का डर उसके अंदर इतनी बुरी तरीके से बस गया था कि वो करीबन दो तीन रात तक तो सो ही नहीं पाई। मैंने उसे बहुत संभाला। उस दिन के बाद से हम दोनों कैंपिंग के लिए नहीं गए और ये घटना जो हमारे साथ घटी एकदम सच थी। पुलिस वालों ने फिर हमें इसके बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन भी नहीं दी और ना ही हमने पता लगाने की कोशिश की। तो दोस्तों, ये थी स्किनवॉकर को देखे जाने की पहली घटना। अब मैं आपको दूसरी घटना बताने वाला हूँ। ये दूसरी घटना रेटो नाम की एक महिला के साथ घटी थी और अब आगे की घटना मैं आपको रेटो के पॉइंट ऑफ व्यू से बताऊंगा। मेरा नाम रेटो है। ये घटना 1995 की है। मैं अपने दोस्तों के साथ एक बार रोड ट्रिप पर गई थी। मैं, मेरी दोस्त मिशेल और मेरा एक और दोस्त था, उसका नाम बडी था। मिशेल और बडी एक दूसरे को बचपन से जानते थे, लेकिन मैं उन्हें सिर्फ पिछले पाँच सालों से ही जानती थी। बडी बहुत ही ज़्यादा मजाकिया था, हर वक्त मजाक किया करता था और मिशेल को तंग किया करता था। हालांकि उन दोनों की दोस्ती मेरी दोस्ती से ज़्यादा गहरी थी। मैंने उन्हें बहुत रिक्वेस्ट की रोड ट्रिप पर चलने के लिए, तो वो दोनों लोग चलने के लिए तैयार हो गए। मैं यूनाइटेड स्टेट की ही रहने वाली हूँ, बचपन से यहीं रहती थी। वहाँ पर मैं मुहा नाम के एक शहर के पास ही छोटे से कस्बे की रहने वाली हूँ। मेरे साथ मेरे दोस्त लोग ट्रिप पर चलने के लिए राज़ी हो गए और हम तीनों लोग शाम के वक्त ही मेरी कार से ट्रिप के लिए निकल गए। हमने तीन से चार दिन का ट्रिप का एक प्लान बनाया था, जिसमें हम लोग अच्छी अच्छी जगह घूमने जाने वाले थे। हमने एक होटल बुक किया था जो कि यूनाइटेड स्टेट के उत्तर राज्य के पास ही है। हम वहाँ पर जाने वाले थे। हमें वहाँ की लोकेशन भी अच्छे से पता थी, लेकिन पता नहीं शायद हमसे कोई गलती हो गई। रात के अंधेरे में हम रास्ता भटक गए और हाईवे के किसी दूसरे कोने में चले गए, जो कि एक बहुत बड़े जंगल से होके जाता था। वहाँ पर रोड काफ़ी ज़्यादा अच्छी थी, लेकिन उसको देख के साफ साफ पता चल रहा था कि वो हाईवे से अलग है और हमें इस बात का अनुमान हो गया था कि हम शहर के अंदर नहीं बल्कि शहर से दूर जा रहे हैं। करीबन पाँच से छः किलोमीटर तक हम लोग गाड़ी ड्राइव करते रहे और हम लोग को पता भी नहीं चला कि हम लोग रास्ता भटक चुके हैं। हम लोग हल्के फुल्के बियर के नशे में भी थे, इसलिए हमें ढंग से समय का भी ध्यान नहीं हुआ। उस वक्त शायद रात के ग्यारह या बारह बज रहे थे। बहुत ज़्यादा अंधेरा था। हाईवे के उस हिस्से में स्ट्रीट लाइट्स भी नहीं लगी थी, जिसकी वजह से अंधेरा बहुत ही ज़्यादा था। मैं बस चुपचाप सीधे गाड़ी चला रही थी। कुछ देर बाद मैंने बड़ी से बोला कि हम शायद रास्ता भटक गए हैं और हमें यहाँ से वापस चलना चाहिए। बड़ी ने भी कहा ठीक है। हम जिस रास्ते से आए थे वहीं पर ही अपनी गाड़ी को दोबारा घुमा के वापस उसी हाईवे पर जाने लगे जहाँ से हम लोगों ने गलत टर्न लिया था।
हम फिर वापस गाड़ी जब चलाने लगे तो हमने देखा कि हमारे सामने एक गाड़ी बहुत ही तेज़ी की रफ्तार से हमारी तरफ आ रही है। वो जो कोई भी था गाड़ी को बहुत ही ज़्यादा तेज़ चला रहा था और पूरे रोड पे गाड़ी को जिग-जैग फॉर्म में चला रहा था। मुझे बहुत ज़्यादा डर लग रहा था। मुझे लगा कि शायद वो आके हम पे हमला कर देगा, इसलिए मैंने गाड़ी को साइड पे ही रोक दिया और मैंने सोचा कि ये पहले अपनी गाड़ी को निकाल ले, उसके बाद मैं दोबारा ड्राइव करने लगूंगी। वो हमसे करीबन 20 से 25 मीटर की दूरी पर था, लेकिन अंधेरे में उसकी गाड़ी की रोशनी हमें साफ-साफ नज़र आ रही थी। वो इतनी रफ्तार में गाड़ी क्यों चला रहा था इसका मुझे बिल्कुल भी पता नहीं था। हम साइड में ही रुके हुए थे, तभी वो गाड़ी वाला भागते हुए हमारी आंखों के सामने से निकल के चला गया। उसके अंदर दो लड़के बैठे हुए थे जो बहुत ही ज़्यादा डरे हुए थे। उसके भागते ही हमने देखा कि उसके पीछे एक अजीब सा दानव भी भाग रहा है, जो कि शायद कोई जानवर था। आज तक मैंने पहले कभी भी इतनी तेज़ी में किसी जानवर को भागते हुए नहीं देखा है। वो कोई हिरन था या कोई बड़ी बिल्ली, मुझे कुछ भी नहीं समझ में आया। उसकी रफ्तार काफ़ी ज़्यादा तेज़ थी। मैंने, बड़ी और मिशेल, हम तीनों लोगों ने उस अजीब से क्रीचर को देखा। वो भागते हुए काफ़ी तेज़ी से गया था। फिर बड़ी ने मुझसे बोला कि तुरंत गाड़ी को स्टार्ट करो, हमें यहाँ से निकलना चाहिए। मैंने बिल्कुल भी समय बर्बाद न करते हुए गाड़ी को स्टार्ट किया और गाड़ी को तुरंत चलाने लगी। तभी मैंने देखा कि हमारी गाड़ी के पीछे वही अजीब सा क्रीचर काफ़ी तेज़ी में भाग रहा है। बड़ी ने जैसी गाड़ी के पिछले हिस्से पे देखा, वो बहुत ज़्यादा डर गया था। गाड़ी के पिछले हिस्से की टेल लाइट उसके चेहरे पर पड़ रही थी। वो एक अजीब सा ही जानवर था। पहले तो वो अपने दो पैरों पर भाग रहा था, फिर जब हमने गाड़ी की रफ्तार को खूब तेज़ी में किया तो वो अपने चारों पैरों से भागने लगा और उसकी रफ्तार बहुत ही ज़्यादा तेज़ थी। हम तीनों लोग उसको देख के बहुत ज़्यादा डर गए थे। उसकी आंखें चमक रही थी। उसकी रफ्तार इतनी तेज़ थी कि भागते हुए वो मेरे बराबर आ गया। मतलब जहाँ पर मैं बैठी हुई थी उसी के बराबर वो भी तेज़ी से भाग रहा था। मैंने उसके चेहरे को गाड़ी चलाते हुए देखा। वो बहुत ही ज़्यादा डरावना था। उसके बड़े बड़े दांत थे, उसकी आंखें चमक रही थी। वो कोई भेड़िया था या फिर कोई कुत्ता, मुझे बिल्कुल भी नहीं पता, लेकिन इतना खूंखार जानवर मैंने पहले कभी नहीं देखा था। अमूमन जितनी साइज़ एक नॉर्मल जानवर की होती है, उसका साइज़ उनसे काफ़ी ज़्यादा बड़ा था और वो देखने में बहुत ही ज़्यादा डरावना भी लग रहा था। वो काफ़ी ज़ोर से चिल्ला रहा था और उसके चिल्लाने की आवाज़ हम तीनों को साफ साफ सुनाई दे रही थी। वो तभी भागते हुए हमारी गाड़ी के थोड़ा पास आ गया और उसने हमारी गाड़ी को पकड़ने की कोशिश भी की, लेकिन मैंने जल्दी में अपनी गाड़ी को उसी की तरफ घुमाया और वो गाड़ी से काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से लड़ गया। गाड़ी से लड़ने की वजह से वो पूरी रोड पर बिखरते हुए गया और फिर रोड के साइड पर जाके गिर गया। तभी मैंने गाड़ी को और भी ज़्यादा तेज़ी से भगाया।
वो इतना बड़ा और भारी था कि मेरी गाड़ी का दरवाज़ा पिचक गया। जिस तरफ मैं बैठी हुई थी, गाड़ी के पूरा उस हिस्से का एरिया टूट चुका था और मैं गाड़ी को काफ़ी तेज़ी से भगा रही थी। करीबन पंद्रह मिनट बाद हम लोग उस हाईवे पर पहुंच गए जहां से हम लोगों ने गलत टर्न लिया था और मेन हाईवे पर जाके गैस स्टेशन के पास रुके। हम तीनों लोग बहुत ज़्यादा डरे हुए थे। गैस स्टेशन पे एक स्टोर था जिसका एम्प्लॉय हमको देख के बाहर भागते हुए आया। उसने हमसे पूछा कि आखिर हमें क्या हुआ, तो हमने उसे सारी बात बताई। उसने कहा वो जानवर कोई और नहीं, एक स्किनवॉकर था जो उसी एरिया में रहता है। उसने कई लोगों पर हमला किया है। उस रास्ते से आने जाने वाले लोगों पर वो अक्सर हमला करता रहता है। कई लोगों की किस्मत अच्छी होती है कि वो लोग बच जाते हैं और कई लोग तो उस हाईवे के अंदर घुसने के बाद वापस ही नहीं आते। हम लोग की किस्मत अच्छी थी कि हम लोग बच गए। वो स्किनवॉकर हमेशा वहाँ पर रात में अपने शिकार का इंतज़ार किया करता है। दिन के वक्त वो किसी को कुछ भी नुकसान नहीं पहुँचाता, लेकिन रात में उस हाईवे पर जाना खतरे से खाली नहीं। हमारी किस्मत अच्छी थी कि हम बच गए, लेकिन सबकी किस्मत हमारे जैसे नहीं होती है। जब उस स्टोर के मैनेजर ने हमें ये बात बताई तो हम तीनों लोग बहुत ज़्यादा डर गए थे। हम उस स्टोर पे करीबन एक घंटे तक रुके। फिर वहाँ पर उस मैनेजर ने पुलिस वालों को भी इन्फॉर्म किया। पुलिस वालों ने वहाँ पर आने में काफ़ी ज़्यादा वक्त लगाया था, क्योंकि वो जगह काफ़ी ज़्यादा दूर थी। हम उनका और ज़्यादा इंतज़ार नहीं कर सकते थे, इसलिए हम लोग वहाँ से चले गए। और फिर हमारे पास उनका फ़ोन भी आया। हमने हमारे साथ घटी सारी घटना को उन्हें बताया और उस दिन के बाद से उस रास्ते पर तो हम लोग दोबारा नहीं गए, लेकिन हमने अपनी ट्रिप पूरी कंप्लीट ज़रूर की थी। पूरी ट्रिप पे हम लोग अपने साथ घटी हुई उस घटना के बारे में सोचते रहे और ये ट्रिप हमारे लिए किसी सदमे से कम तो बिल्कुल भी नहीं थी। तो दोस्तों, ये थी दूसरी घटना। अब मैं आपको एक तीसरी घटना बताने वाला हूँ जो कि एलेक्स नाम के एक लड़के के साथ घटी थी। और अब आगे की घटना मैं आपको एलेक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बताऊंगा। मेरा नाम एलेक्स है। ये घटना तब की है जब मैंने अपना हाई स्कूल पास कर लिया था और ग्रेजुएशन के लिए जाने वाला था। उस वक्त कुछ दिनों के लिए छुट्टियां थी। मैं अपने दादाजी के साथ उनके फार्म हाउस पे गया था। मेरे दादाजी फार्म का काम किया करते थे। मेरे दादाजी दूसरे के फार्म्स में जाके उनके फार्म्स की देखभाल किया करते थे। अच्छे से घास को काटना, उनके जानवरों को सही समय पर खाना देना और बाकी के काम जो कि दादाजी किया करते थे। जब मेरी छुट्टियां चल रही थी तो मेरी बास्केटबॉल की प्रैक्टिस भी चल रही थी, जिसके लिए मुझे जाना पड़ता था। मेरी बास्केटबॉल की प्रैक्टिस करीबन साढ़े पाँच बजे तक ख़त्म हो जाती थी। उसके बाद मैं दादाजी से मिलने जाता था।
एक दिन दादाजी की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी। डॉक्टर ने उन्हें आराम करने के लिए बोला था। दादाजी ने मुझसे बोला कि मैं उनकी जगह कुछ दिनों के लिए उन सारे फार्म्स का ख्याल रखूँ। दादाजी ने मुझे हर एक चीज़ सिखा रखी थी कि कैसे जानवरों को चारा डालना चाहिए, एक फार्म की देखभाल कैसे करनी चाहिए। मुझे उन्होंने हर एक चीज़ बहुत अच्छे से सिखाई थी। अपने बास्केटबॉल की प्रैक्टिस के बाद मैं दादाजी के काम के लिए चला जाया करता था। ये घटना उसी दौरान मेरे साथ घटी। मैं वहाँ पर पहले फार्म में गया। मैंने वहाँ के जानवरों को चारा भी डाला और सारा काम पूरी तरीके से कंप्लीट किया। उसके बाद उसी फार्म के बगल में एक और फार्म था। मैं वहाँ पर ही जाने लगा। जब मैं उस फार्म पर पहुँचा तो मैंने देखा कि उस फार्म की मैं चाबी लाना भूल गया हूँ। मुझे वहाँ से लौटते हुए करीबन रात हो जाती थी। चाबी भूल गया था और मैंने सोचा कि अगर मैं दोबारा घर जाके चाबी लेकर आऊँगा तो मुझे काफ़ी वक्त लग जाएगा। मैं वहाँ पर एक बार और पहले भी जा चुका हूँ तो मुझे उसके अंदर जाने का एक दूसरा रास्ता भी पता था, जिसके लिए मुझे चाबी की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। दादाजी ने वो रास्ता अपने लिए बना रखा था, क्योंकि अक्सर वो चाबी भूल जाते थे ले जाना। और फिर मैंने भी सोचा कि मैं उसी रास्ते से चला जाऊँ। वो रास्ता फार्म हाउस के पीछे से था, जहाँ पर उन्होंने एक छोटा सा दरवाज़ा बना रखा था। उसी के अंदर से होते हुए उस फार्म हाउस के अंदर मैं चला जाया करता था। मैं उस फार्म हाउस के अंदर गया, वहाँ पर जानवरों को चारा भी डाला और सारा पानी एक साथ ले जा रहा था। वहाँ की घास बहुत ही ज़्यादा बड़ी थी, जो कि रात में वो काटने वाली बिल्कुल भी नहीं थी। उसके लिए दिन का ही वक्त चाहिए था और दिन में मैं वहाँ पर जा नहीं पाता था। मैं अपने दोनों हाथों में बाल्टी को पकड़ के पानी ले जा रहा था और वो दोनों बाल्टी भी बहुत ज़्यादा भारी थी। मैंने उन दोनों बाल्टी को गुस्से में वहीं पर ही पटक दिया और ज़ोर से बोला, शिट! मेरे ये बोलते ही मुझे फार्म हाउस के पीछे से एक आवाज़ आई, जो कि बहुत ही ज़्यादा अजीब आवाज़ थी। शिट! वो मेरी चीज़ को दोहरा रहा था। मुझे वो आवाज़ सुनाई दी, लेकिन मैंने उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। मुझे पहले लगा कि शायद मेरे कान बज रहे थे। फिर मैंने दोबारा बाल्टियों को उठा के जानवरों को पानी दिया और बाल्टी अपनी जगह रख के फार्म हाउस से बाहर जाने लगा। फार्म हाउस से बाहर जाते हुए मैं सीटी बजाते हुए बाहर निकल रहा था और तभी वही सीटी की आवाज़ मुझे दोबारा फार्म हाउस के पीछे से आई। मैंने पूछने की कोशिश की कि वहाँ पर कौन है, लेकिन मेरे सवाल का कोई भी जवाब नहीं आया। मैं इस बात पे तो एकदम कंफर्म हो गया था कि फार्म हाउस के पीछे कोई ना कोई तो ज़रूर है। मैं चुपचाप फार्म हाउस के पीछे जा रहा था, लेकिन बहुत ज़्यादा अंधेरा था तो मेरी हिम्मत नहीं हुई वहाँ पर जाने की। मैं दोबारा दूसरे रास्ते से निकल के फार्म हाउस के बाहर आ गया और फिर मैं अगले दिन दोबारा उसी फार्म हाउस पे जानवरों को पानी देने के लिए गया।
वहाँ पर इस बार मैं मेन दरवाजे से गया था। मैंने जानवरों को पानी दिया, उसके बाद फार्म हाउस से दोबारा निकलने लगा। मेरे हाथ में पहले वाले फार्म हाउस की चाबी थी, जिसको मैं हाथ में उछालते हुए आगे बढ़ रहा था। मेरे हाथ से वो चाबी फिसल के नीचे गिर गई और फिर मैंने दोबारा शिट बोला और शिट बोलने के बाद ही दोबारा वो आवाज़ मुझे सुनाई दी, शिट। इस बार तो मैं एकदम कंफर्म हो गया था कि वो जो कोई भी है फार्म हाउस के पीछे ही है। मैंने फार्म हाउस के अंदर से एक डंडा निकाला और तुरंत उसके पीछे गया। वहाँ पर मैंने देखा कि एक परछाई थी जिसमें दो लाल आंखें चमक रही थी। वो किसी जानवर की परछाई थी। तब भी मैंने अपने आप को संभाला। मैंने पूछा कि तुम कौन हो और यहाँ पर क्या कर रहे हो? ये एक प्राइवेट प्रॉपर्टी है, यहाँ से बाहर निकलो। मेरे यह बोलते ही वो परछाई मेरी तरफ देखने लगी और धीरे धीरे बड़ी हो गई। वो परछाई एक इंसान की थी, लेकिन उसकी आंखें चमक रही थीं। बहुत पतला शरीर था, गर्दन भी बहुत ही ज़्यादा पतली थी। वो एक शब्द भी नहीं बोला, वो चुपचाप बस मुझे देख रहा था। मैंने उससे दोबारा पूछा कि तुम कौन हो, और इस बार मैं काफ़ी ज़्यादा उसे देख के डर गया था। मेरे हाथ पैर बुरी तरीके से कांप रहे थे और ठंडे भी हो गए थे, लेकिन तब भी मैंने मजबूती से उस डंडे को पकड़ रखा था कि अगर ये मेरे ऊपर हमला करेगा तो मैं इसे मार दूंगा। उसके शरीर से उसकी हड्डियां साफ साफ नज़र आ रही थी। उसकी हाइट करीबन पाँच फीट की थी। हाथ पैर बहुत ही ज़्यादा पतले थे। उसने मुझसे बोला, शिट। वो दोबारा एक ही चीज़ को दोहरा रहा था। मैंने उससे बोला कि तुम यहाँ से चले जाओ। उसने अपनी गर्दन को मेरी तरफ बिना किसी रिएक्शन के घुमाया और जिसके घूमने की आवाज़ मुझे साफ साफ सुनाई दी। ऐसा लग रहा था कि उसके अंदर की हड्डियाँ टूट रही हों। मैं उसे देखते ही तुरंत फार्म हाउस के बाहर भागने लगा और फिर मैं वहाँ से भागते हुए बाहर चला गया। मैंने फार्म हाउस को लॉक भी नहीं किया और पूरी रात मैं उस फार्म हाउस के अंदर भी नहीं गया। अगले दिन मैंने दादाजी को ये सारी बातें बताई। वो मेरे साथ उसी फार्म हाउस के अंदर गए। वो अभी भी खुला ही हुआ था। मैं बहुत ज़्यादा डरा हुआ था। दादाजी ने फार्म हाउस के पीछे भी जाकर देखा, लेकिन वहाँ पर कुछ भी नहीं था। मैं इतना ज़्यादा डर गया था कि दादाजी को समझा भी नहीं पा रहा था कि मेरे साथ घटी ये घटना सच है या झूठ। उनको लगा कि शायद ये मेरा कोई वहम था। वो मेरे से बहुत ज़्यादा गुस्सा थे क्योंकि मैंने पूरी रात फार्म हाउस को खुला छोड़ दिया था। कोई भी जानवर बाहर भाग सकता था या फिर कोई उन्हें ले जा सकता था। गुस्से में आके दादाजी ने मुझसे फार्म हाउस की चाबियों को छीन लिया और मुझसे बोला कि अब मैं दोबारा उस फार्म हाउस पर कभी ना जाऊँ। मैंने उन्हें समझाने की बहुत कोशिश की, लेकिन उन्होंने मेरी बात नहीं मानी। मेरे साथ वो जो घटना घटी वो एकदम सच थी। हालांकि इसके सच होने का मेरे पास कोई भी प्रमाण नहीं है, लेकिन मुझे साफ साफ बाद में पता चल गया था कि वो कोई और नहीं, एक स्किनवॉकर ही था।
तो दोस्तों, ये थी स्किनवॉकर से रिलेटेड तीन घटनाएँ। मैं आशा करता हूँ कि आपको video pasad आई होगी। अगर आपको video pasad आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। मुझे कमेंट करके ये भी बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी और मैं अगली वीडियो किस टॉपिक पर बनाऊँ। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।